और पिलिएवोर फिल्माint के लिए लिक्नानाती रही है, लेकिन कुछ खलनायक ऐसे भी रहे हैं, जिन्होंने अपने किरदार और अभीने से फिल्मों में ऐसे चाप छोड़ी है कि आज भी लोग उस फिल्म के नायक को नहीं बलके उस के खलनायक को याद करते हैं जी हाँ ऐसे ही एक विलन थे अमरिश्पूरी कुछ लोग इन्हें मोगेंबो के नाम से जानते हैं तो कुछ इन्हें बाबा भैरवनात के नाम से तो कुछ इन्हें ठाकूर दुरजन सिंग लेकिन क्या आप जानते हैं अखिर ऐसा क्या हुआ था कि अम्रिश्पूरी अपने जादादर फिल्मों में बीना सर पर बाल के नजर आते थे नहीं पता तो आज हम आपको बताते हैं कि अखिर क्यूं अम्रिश्पूरी ने अपना सर मुनवा लिया था अम्रिश्पूरी के एक्टिंग की चर्चा तो बॉलिवूड से लेकर हॉलिवूड तक है अम्रिश्पूरी हॉलिवूड में गांधी नाम के फिल्म कर चुके थे फिल्म में अमरिशपुरी खान के कैरेक्टर में थे और दर्शकों ने इस रोल को काफ़ी पसंद किया था और उसी समय हॉलिवुड के सबसे बड़े डारेक्टर इसीवन स्पिल्बर्ग को अमरिशपुरी का ये रोल इतना पसंद आये था कि वो उन्हें अपने अगले फिल्म इंडियाना जॉनस एंड़ टेंपल ओफ डूम में कास्ट करना चाहते थे लेकिन अमरिशपुरी ने उन्हें मना कर दिया स्टीवन स्पिल्बर्ग उन्हें कैसे भी अपने मूवी में लेना चाहते थे इसलिए उन्होंने गांधी फिल्म के डारेक्टर रिचार्ड से रिक्वेस्ट किया कि वो कैसे भी अमरिशपुरी को राजी करे रिचार्ड के कहने पर अमरिशपूरी ने स्टीवन को हा कर दिया फिल्म में अमरिशपूरी मोला राम का किरदार निभाते नजर आए इस किरदार के लिए अमरिशपूरी को गंजा होना बड़ा था फिल्म में अमरिशपुरी एक तांत्रिक के भूमिका में नजर आते हैं जो की काली देवी का भगत है ये फिल्म इंडिया में रिलीज नहीं हो पाई सेंसर के करण पर पूरी दुनिया ने अमरिशपुरी को एक्टिंग का लोहा माना फिल्म डिलीज होने के बाद स्टिवन स्पिलवर्ग ने अमरिशपुरी को लेटर लिखा और कहा मैं बेस्ट विलन फिल्म इतनी एप्रिशेट हुई कि उस दिन अमरिशपुरी ने डिसाइड किया कि वो अब अपने बाल आने नहीं देंगे और गंजे ही रहेंगे इससे उन्हें अलग-अलग तरह के खुंखार किरदार करने का मौका मिलता रहेगा दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी और यदि आप कोई और कहानी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर लिखे ताकि हम उस पर आपको विस्तार से बता सके बॉलिवूर्ड दुनिया की और भी रोचक कहानीयों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लाइक शेर करें इस वीडियो को